नमस्कार में गाई का जुनु गोतम अमिताप शुकला जी ने मुझे कविता भेजा हुआ है तो आज मैं उनके लिए थोड़ा सब वक्त निकाल थे ये कविता पाठन करने जा रही हूँ आशा करती हूँ आप लोग इस कविता का भरपूर आनंद लेंगे उन्होंने शुषक में लिखा है सपनों को पानी की कुशिश संगीत की तरंगों के साथ जर्णों के सुमधूर गीत के साथ संगीत की तरंगों के साथ जर्णों के सुमधूर कीत के साथ पहाड़ियों कंदराओं और तालाबों के बीच मधूर और कल-कल बहती नदी के पास बिताना है जीवन जो छूट रहा है शहर के कोलाहल और व्यर्थ के पचड़ों में हम जानते हैं कितना व्यर्थ है फेस्बूक और कई फेस जो रहते हैं हमारे आसपास फिर विरोज देखना इन सब को कितना दूरुह और जटिल होता है वह दिन भले थे जिनमें सपने हरे थे सपनों को पानी की कोशिशों में बीतता वक्त सपनों को पानी की कोशिशों में बीतता वक्त कितना हसी और कोतुहल से भरा होता था ना रतजगा और न जगड़ा होता था, हर इंसान कितना भला होता था, शब्दों से ना सही भावनाओं से जुड़ा होता था, धन्यवाद